हेलो दोस्तों, One-Night Prep में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Software Metrics. Software Metrics ऐसे कैरेक्टरिस्टिक होते हैं सॉफ्टवेयर के जिनको हम मेजर कर सकते हैं। अब आप देखो, आप अपने सॉफ्टवेयर के बारे में क्या-क्या मेजर कर सकते हो, जैसे कि throughput हो गया, या अवेलेबल टाइम देख सकते हैं कि कितना टाइम आपका सॉफ्टवेयर अवेलेबल रहता है, या कितना डाउन टाइम रहता है आपके सॉफ्टवेयर का। कि कभी-कभी ऐसा होता है जैसे I R C T C की वेबसाइट है तो वो रात को 15-20 मिनट के लिए डाउन टाइम रहता है, उसका मेंटेनेंस रहता है। तो ये सब मैट्रिक्स होती है जिसको आप मेजर कर सकते हो। For example lines of code, ये भी एक मैट्रिक है कि आपके सॉफ्टवेयर में कितनी Lines of Code है। बहुत पुरानी मैट्रिक है, अब आजकल यूज़ नहीं होती, but one of the metrics है। Throughput हो सकती है, Rate Limiting हो सकती है, रिक्वेस्ट पर सेकेंड आप कितना हैंडल कर रहे हो, ये एक मैट्रिक हो सकती है। तो इन सबको हम एनालाइज करके अपने सॉफ्टवेयर की कॉस्ट निकालते हैं, उसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं। उसकी सपोज Rate Limiting है या रिक्वेस्ट पर सेकेंड है, उसको हम इम्प्रूव कर सकते हैं कि, अ, एक पर्टिकुलर एक सेकेंड में हमारा सॉफ्टवेयर कितनी रिक्वेस्ट हैंडल कर रहा है, हम उसको स्केल अप डाउन कर सकते हैं उसके अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग टू the requirements. तो ये सब मैट्रिक्स होती है जिनको हम मेजर करके अपनी कॉस्ट, इम्प्रूवमेंट, एनालाइज सब कुछ ये सब हम करते हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स है functional point analysis. इसको आप ध्यान से देखिएगा, किसी भी और, अ, वीडियो या चैनल पे नहीं है ये, तो ध्यान से इसको समझिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। Functional point analysis एक ऐसी मैट्रिक है जिसको हम यूज़र के पर्सपेक्टिव से एनालाइज करते हैं, यूज़र के पर्सपेक्टिव से हम कैलकुलेट करते हैं। तो अब हम चेक करते हैं कि जो हमारा सॉफ्टवेयर है उसकी फंक्शनल रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से या फंक्शनैलिटीज के हिसाब से उसके क्या कॉम्प्लेक्सिटी है, और हम उसके अकॉर्डिंग उसको एनालाइज करते हैं। तो, अ, functional point analysis किस, अ, के पाँच कंपोनेंट्स हैं। एक्सटर्नल इनपुट, एक्सटर्नल इनपुट का मतलब है आप अपने सिस्टम में क्या इनपुट प्रोवाइड कर रहे हो, जैसे कि I R C T C में तो आप उसमें क्या इनपुट देते हो कि आपका बोर्डिंग डेट क्या होगी या बोर्डिंग प्लेटफॉर्म क्या होगा, डेस्टिनेशन प्लेटफॉर्म क्या होगा। तो ये क्या आप इनपुट दे रहे हो। तो बेसिकली आपके थ्री इनपुट हो गए कि आपकी, अ, डेट क्या है, किस दिन आपको ट्रेन पकड़नी है, अ, सोर्स स्टेशन क्या है और डेस्टिनेशन स्टेशन क्या है। इन तीन स्टेशन के बेसिस पे आपको एक आउटपुट मिलता है। क्या आउटपुट मिलता है? ट्रेन्स की लिस्ट, पूरी लिस्ट मिल जाती है। तो एक्सटर्नल इनपुट कितना हुआ? थ्री। एक्सटर्नल आउटपुट कितना हुआ? एक। तो इनपुट का मतलब है यूज़र से हम क्या क्या ले रहे हैं, आउटपुट का मतलब है यूज़र को हम क्या दे रहे हैं। नेक्स्ट है एक्सटर्नल इंक्वायरी। एक्सटर्नल इंक्वायरी या एक्सटर्नल क्वेरी, इसमें क्या होता है कि यूज़र क्या क्या क्वेरी कर सकता है। अब यूज़र क्वेरी कुछ भी कर सकता है कि, इस डेट को इस टाइम पर कौन सी ट्रेन अवेलेबल है, तो एक क्वेरी हो गई है। तो इस टाइप से हमारी क्वेरी होती है। नेक्स्ट है internal logic files. Internal logic files मतलब कि आप क्या डेटाबेस अपने पास रख रहे हो। जैसे हमारे पास एक डेटाबेस है ट्रेन्स का, तो एक इंटरनल लॉजिक फाइल हो गई। एक्सटर्नल लॉजिक फाइल मतलब आप किस एक्सटर्नल सोर्स पे रिलाई कर रहे हो। फॉर एग्जांपल कभी फ्यूचर में प्राइवेट ट्रेन्स आ गई, जैसे प्राइवेट जेट्स होते हैं, ऐसी प्राइवेट ट्रेन्स आ गई, तो अब एक्सटर्नल फाइल क्या होगी, उस प्राइवेट कंपनी की ट्रेन का डेटाबेस, क्योंकि अब हमें वो ट्रे, ट्रेन का डेटाबेस भी अपनी सर्विस में प्रोवाइड करना होगा, क्योंकि यूज़र तो वो ट्रेन भी बुक कर सकता है प्राइवेट वाली। तो एक्सटर्नल लॉजिक फाइल क्या होगा, अपने सिस्टम के बाहर किसी डेटाबेस को अगर हम एक्सेस कर रहे हैं। तो ये पांच कंपोनेंट है functional point analysis के, इसके बेसिस पे हम इसको कैलकुलेट करते हैं। एक एग्जांपल देखते हैं। For a library management system, एक लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम है, उसके लिए बोल रहे हैं calculate the functional point. Functional point निकालने से पहले हमें एक्सटर्नल इनपुट आउटपुट ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। एग्जाम में जनरली गिवन होता है, बट स्क्रैच से कोशिश करते हैं एक बार निकालने की। तो लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम है तो उसके इनपुट्स क्या क्या होंगे। इनपुट का बेसिक मतलब है कि हम क्या क्या फंक्शनैलिटी उस सिस्टम में डालेंगे। तो जनरली तीन ही रहती है कि क्रिएट रहेगा कि हम किसी बुक को ऐड करेंगे, एक नई बुक को ऐड करेंगे उस लाइब्रेरी सिस्टम में, या अपडेट, कोई एग्जिस्टिंग बुक है उसका काउंट को अपडेट कर सकते हैं हम, या हम डिलीट कर सकते हैं। ये तीन ही ऑप्शन होंगे किसी भी बुक को इनपुट के बेसिस पे देखने के लिए। तो कोई नई बुक आई तो हम उसको ऐड करेंगे या क्रिएट करेंगे, अपडेट कोई एग्जिस्टिंग बुक है उसका काउंट चेंज कर सकते हैं, अभी लाइब्रेरी में अवेलेबल नहीं है उसको नॉन अवेलेबल शो कर सकते हैं। डिलीट, अब एक बुक है जो लाइब्रेरी में हम रखते ही नहीं है तो हम उसको डिलीट कर देंगे। एक्सटर्नल आउटपुट, आउटपुट में हमें क्या मिलेगा, एक गेट, गेट रिक्वेस्ट से, जिससे हमें एक पूरी लिस्ट मिल जाएगी बुक्स की। तो आउटपुट कितना है, एक। तो हमारे पास एक्सटर्नल इनपुट कितने हैं, थ्री, एक्सटर्नल आउटपुट कितना है, वन। एक्सटर्नल इंक्वायरी, अब यूज़र क्या क्या इंक्वायरी कर सकता है, आउटपुट में हमारे पास लिस्ट आएगी, आउटपुट में हमारे पास लिस्ट ऑफ बुक्स आएगी। इंक्वायरी में यूज़र क्या कर सकता है, बस एक गेट कर सकता है, वो फेच कर सकता है कि एक मतलब सर्च कर सकता है बेसिकली कि एक पर्टिकुलर बुक जो है हमारी लाइब्रेरी में एग्जिस्ट करती है या नहीं करती, तो वो सर्च कर सकता है। तो कितने हमारे पास एक्सटर्नल क्वेरी हुई, वन। इंटरनल लॉजिक फाइल, एक डेटाबेस होगा लाइब्रेरी का, उस डेटाबेस में हम सर्च करेंगे बुक्स, तो इंटरनल लॉजिक फाइल कितना हुआ, एक हुआ। एक्सटर्नल लॉजिक फाइल, हो सकता है हम किसी एक्सटर्नल लाइब्रेरी पे डिपेंड कर रहे हो, कोई हम प्राइवेट लाइब्रेरी उससे भी हम बुक्स इशू करवाते हो स्टूडेंट्स के लिए, तो मान लेते कोई एक एक्सटर्नल लाइब्रेरी है जिसके थ्रू हम बुक्स को इशू करवाते हैं। तो हमने हर एक को पैरामीटर को कैलकुलेट कर लिया कि कितने अब हमारे पास अवेलेबल है। नेक्स्ट, अब functional point analysis के लिए सबसे पहले हम निकालते हैं Unadjusted functional point, unadjusted functional point, unadjusted functional point कैसे निकालते हैं? जो ये हमारे पैरामीटर आए हर एक को मल्टीप्लाई करते हैं उसके वेट से। ये वेट गिवन है हमें, ये वेट फैक्टर्स है, low weight factors, average and high. तो ये अलग अलग पैरामीटर्स है कि लो functional point analysis करना है हमें, एवरेज करना है या हाई करना है, उसके अकॉर्डिंग वेट फैक्टर्स गिवन है। तो क्वेश्चन में गिवन है कंसिडर एवरेज वेट फैक्टर, तो एवरेज वेट फैक्टर कंसिडर करना है। तो अब अनएडजस्टेड फंक्शनल पॉइंट कैसे निकलेगा? ई आई जो कि थ्री था हमारा, उसको मल्टीप्लाई करेंगे उसके वेट से। सिमिलरली ई ओ को मल्टीप्लाई करेंगे वेट से, ई क्यू को मल्टीप्लाई करेंगे वेट से। तो अब हमारा अनएडजस्टेड फंक्शनल पॉइंट कैसे निकलेगा? E I into weight of E I plus E O into weight of E O plus E Q into weight of E Q plus I L F into weight of I L F plus E L F into weight of E L F. ऐसे कैलकुलेट करेंगे। तो जब इसको देखेंगे तो क्या आएगा? Three multiply by four plus one multiply by five plus one multiply by ten plus one multiply by seven, one multiply by five plus one multiply by four plus one multiply by ten plus one multiply by seven. इसको कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा? Twelve plus five फिर seventeen, seventeen plus four twenty one, twenty one plus ten thirty one, thirty one plus seven thirty eight. तो अनएडजस्टेड फंक्शनल पॉइंट आ गया थर्टी एट। अब हमें इसको एडजस्ट करना है। तो एडजस्ट करने के लिए एक एडजस्टमेंट फैक्टर निकालते हैं। एडजस्टमेंट फैक्टर, एडजस्टमेंट फैक्टर क्या होता है? एडजस्टमेंट फैक्टर बराबर होता है डिग्री ऑफ इन्फ्लुएंस। अभी इस पे आएंगे, पर मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ पहले। Point six five plus point zero one multiply by summation of degree of influence. तो डिग्री ऑफ इन्फ्लुएंस कहता है functional point analysis में हम फोर्टीन पैरामीटर्स को कंसिडर करते हैं। फोर्टीन पैरामीटर्स, वो फोर्टीन पैरामीटर्स क्या है उसको जानने की ज़रूरत नहीं, लिस्ट है पूरी, आप देख सकते हैं। बट फॉर एग्जांपल मैं देख लेता हूँ उसकी कॉम्प्लेक्सिटी, रीयूजेबिलिटी, इंस्टॉलेशन यूज़, उसको कॉम्प्लेक्सिटी कितनी है, रीयूजेबिलिटी यूज़ कितना है। तो ये सब पैरामीटर होते हैं हमारे जिसके बेसिस पे हम फंक्शनल पॉइंट निकालते हैं। तो अब क्या करना है हमें, और हर एक पैरामीटर को हम रेट करते हैं फ्रॉम ज़ीरो टू फाइव कि उस पैरामीटर का कितना इन्फ्लुएंस है हमारे फंक्शनल पॉइंट में, एक, एक पर्टिकुलर पैरामीटर का कितना इन्फ्लुएंस है हमारे यूज केस में। तो क्वेश्चन में गिवन है एडजस्टमेंट फैक्टर भी एवरेज है कि सब एडजस्टमेंट जितने भी फोर्टीन पैरामीटर है सबको हमें सबका इन्फ्लुएंस एवरेज कंसिडर करना है। जनरली ऐसा होता नहीं है, आपको गिवन रहेगा कि किसी का ज़ीरो लेना है, किसी का टू लेना है, किसी का थ्री लेना है, वो आपको गिवन रहेगा। बट इस केस में हमें हमने कह दिया कि एवरेज एडजस्टमेंट फैक्टर लेना है। तो इसका मतलब हर एक फोर्टीन पैरामीटर का एडजस्टमेंट कितना होगा? थ्री होगा। तो total degree of influence, total degree of influence कितना है? फोर्टीन इंटू थ्री, यही आएगा। तो इसको अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो क्या मिलेगा? Point six five plus point zero one into forty two, यानी कि point six five plus point four two, यानी कि आपको मिल गया वन पॉइंट ज़ीरो सेवन। ये आपका एडजस्टमेंट फैक्टर आ गया। अब आपको क्या करना पड़ेगा? एडजस्टेड फंक्शनल पॉइंट निकालना है। ये तो अनएडजस्टेड था, अब हम एडजस्टेड फंक्शनल पॉइंट निकालेंगे। तो इसमें हम कुछ नहीं करेंगे, अनएडजस्टेड को फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे वन पॉइंट ज़ीरो सेवन। जो भी आंसर आएगा वो आपका फंक्शनल पॉइंट है। तो फंक्शनल पॉइंट कॉम्प्लेक्सिटी निकल गई। ये एक मेट्रिक है जिसको यूज़ करके हम अपने फंक्शनैलिटीज़ की कॉम्प्लेक्सिटी को एनालाइज करते हैं और उसको हम इम्प्रूव करने का ट्राई करें। नेक्स्ट सॉफ्टवेयर मेट्रिक है हमारा cyclomatic complexity. Cyclomatic complexity हमें हेल्प करती है एक हमारा जो पीस ऑफ कोड है, गिवन कोड है, उसमें हम इंडिपेंडेंट पाथ्स निकाल पाए कि नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट पाथ्स क्या है। तो बेसिकली कंट्रोल कॉम्प्लेक्सिटी हमें प्रोवाइड करती है, कंट्रोल कॉम्प्लेक्सिटी कि हमारा जो कोड है वो कंट्रोल फ्लो के हिसाब से कितना कॉम्प्लेक्स है। कंट्रोल फ्लो मतलब if else condition या वाइल लूप या फॉर लूप, इसके हिसाब से कितना कंट्रोल्ड वे में चल रहा है, क्या ब्रांचिंग फैक्टर है, कितने पाथ्स है। तो इंडिपेंडेंट पाथ निकल के आते हैं और यही इंडिपेंडेंट पाथ हमारा यूनिट टेस्टिंग में, वाइट बॉक्स टेस्टिंग में यूज़ होता है, पाथ कवरेज में। पाथ कवरेज में हमें हर एक पाथ कवर करना होता है, उसके लिए सबसे पहले हमें नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट पाथ्स निकालने पड़ते हैं, उसके अकॉर्डिंग हम टेस्ट केस डिज़ाइन करते हैं। तो सॉफ्टवेयर टेस्टिंग तो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, बट कॉम्प्लेक्सिटी कैसे निकालते हैं, cyclomatic complexity, वो इसमें देखते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमें ये पीस ऑफ कोड गिवन है, तो हम क्या करते हैं इसमें आ, हम इसको फ्लो चार्ट में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। तो फ्लो चार्ट में कन्वर्ट करने के लिए मैं इसकी नंबरिंग कर लेता हूँ जिससे हमें पता चल पाए। वन, और ये if condition हो जाएगी टू थ्री फोर फाइव, इसको फाइव कह देते हैं, एंड सिक्स। इसको एक बार इसका डायग्राम बनाते हैं। तो सबसे पहले one, while x is not equal to y, ठीक है, जब तक एक्स इक्वल टू वाई नहीं है। फिर उसके बाद क्या, यहाँ पर एक डिसीजन है, सेकेंड लाइन पे एक डिसीजन है, क्या कि if x is greater than y, अगर एक्स ग्रेटर देन वाई है तो थर्ड पे जाओ, अगर एक्स ग्रेटर देन वाई है तो थर्ड पे जाओ, ठीक है। एल्स किस पे जाओ, फोर्थ पे जाओ, एल्स किस पे जाओ, फोर्थ पे जाओ, ठीक है, एल्स फोर्थ पे जाओ, और दोनों फिर टर्मिनेट हो रहे फिफ्थ लाइन पे। अच्छा, अब ये वाइल कंडीशन बार बार चेक होगी, जब तक एक्स इक्वल टू वाई नहीं होगा तब तक वो चेक करेगा, ये वैल्यू इवेल्युएट करेगा तब तक चेक करेगा, यानी कि फाइव कनेक्टेड होगा वन से क्योंकि लूप बन रहा है तभी तो वाइल लूप बनेगा। अच्छा, अगर वाइल ये वाली कंडीशन फेल हुई तो हमें रिटर्न करना होगा एक्स, यानी फर्स्ट लाइन से डायरेक्टली सिक्स पे चला जाएगा, फर्स्ट लाइन से डायरेक्टली सिक्स पे चला जाएगा। तो हमारा कंट्रोल फ्लो ग्राफ ऐसे ही बनेगा कुछ। cyclomatic complexity का फॉर्मूला होता है E minus N plus two multiply by P।
ई का मतलब है नंबर ऑफ एजेस, कितने एजेस है हमारे कंट्रोल इस कंट्रोल फ्लो ग्राफ में। एन का मतलब है नोड्स, कितने नोड्स। पी का मतलब है कि हमारे कितने कनेक्टेड कंपोनेंट्स हैं। तो अगर हम एक फंक्शन के लिए लिख रहे हैं तो हमारा पी हमेशा वन होगा, पी वन होगा फॉर एक फंक्शन। अगर मल्टीपल फंक्शन है जो एक दूसरे फंक्शन पे डिपेंड कर रहे हैं तो कनेक्टेड कंपोनेंट, अगर एक और फंक्शन होगा जो वन पे डिपेंड कर रहा है तो उस केस में पी हमारा टू हो जाएगा और उसको हमें कंसिडर करना पड़ेगा। तो इस पर्टिकुलर केस के लिए अगर हम देखें तो कितने एजेस है, one two three four five six and seven, seven edges है, ठीक है। माइनस नोड्स कितने, सिक्स नोड्स है, ठीक है, plus two multiply by one, क्योंकि कंपोनेंट तो एक ही है, एक ही कनेक्टेड कंपोनेंट है, तो हमारा आंसर कितना आएगा, seven minus six one, one plus two three. तो इसकी cyclomatic complexity कितनी आई, थ्री। cyclomatic complexity थ्री आने का मतलब है नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट पाथ्स, ये आप ध्यान रखिएगा, इंडिपेंडेंट पाथ्स बहुत इंपॉर्टेंट है, पाथ कवरेज वाली टेस्टिंग में यूज़ होता है। तो cyclomatic complexity हमें कंट्रोल कॉम्प्लेक्सिटी देती है कि हमारा जो कोड है उसमें कंट्रोल फ्लो कॉम्प्लेक्स कितना है, मतलब कितना कॉम्प्लेक्स है according to the control flow if else conditions. इस फॉर्मूले के अलावा एक और एक शॉर्टकट मेथड है जिससे हम cyclomatic complexity निकाल सकते हैं। हमने ग्राफ बनाया, बहुत कॉम्प्लेक्स ग्राफ आया तो आप एजेस या नोड्स काउंट तो नहीं करोगे, तो एक शॉर्टकट मेथड है, नंबर ऑफ बाउंडेड रीजन देखो, बाउंडेड रीजन, तो एक तो ये बाउंडेड रीजन है इसमें, दूसरा ये वाला बाउंडेड रीजन है, ये बाउंडेड नहीं है क्योंकि ये यहाँ से ओपन है तो ये बाउंडेड नहीं है, तो दो बाउंडेड रीजन है। तो एक और फार्मूला होता है cyclomatic complexity का, number of bounded region plus one, तो इसमें कितने बाउंडेड रीजन है, टू, तो two plus one, two plus one three, देखो वही मिल गया थ्री। एक और तरीका है कनेक्शन मैट्रिक्स का, कनेक्शन मैट्रिक्स से भी आप निकाल सकते हो cyclomatics, cyclomatic complexity. Connection matrix क्या बोलता है, आप हर एक नोड के लिए देखो कितने आउटवर्ड एज है, तो वन के लिए कितने आउटवर्ड एज है, दो आउटवर्ड एज है। अगर मैं वन के लिए देखूं तो कितने आउटवर्ड एज है, दो आउटवर्ड एज है, एक टू पे जा रहा है, एक सिक्स पे जा रहा है। अगर मैं टू के लिए देखूं तो कितने आउटवर्ड एज है, दो एज है, एक थ्री पे जा रहा है, एक फोर पे जा रहा है। थ्री के लिए देखूं तो सिर्फ एक आउटवर्ड एज है जो कि फाइव पे जा रहा है। फोर के लिए सिमिलरली एक ही है, और फाइव के लिए अगर मैं देखूं तो एक ही है, ठीक है, एक है। अब क्या करो, सब में से वन माइनस कर दो, सब में से वन माइनस कर दो और देखो कितना आ रहा है, one one zero zero zero, add करो, टू आया और लास्ट में एक वन ऐड कर दो तो थ्री। ये कनेक्शन मैट्रिक्स के थ्रू आता है। इसका एक मैट्रिक्स बना सकते हो कि वन किस किस से कनेक्टेड है, टू किस किस से कनेक्टेड है, एक एन क्रॉस एन मैट्रिक्स बनेगा। फाइनली करोगे आप यही कि आप जितने भी कनेक्शन है उसके, उसमें हर एक में माइनस वन करो, और फिर उसके बाद आप चेक करो। अब आप देखो सिक्स को मैंने कंसिडर नहीं किया क्योंकि सिक्स में ज़ीरो कनेक्शन थे, सिक्स में आउटवर्ड एज ज़ीरो है, कोई आउटवर्ड एज नहीं है, तो इसलिए मैं माइनस वन नहीं करूँगा। जिसका आउटवर्ड एज ज़ीरो है उसको छोड़ दो। तो फाइव का हमने देखा, सबको ऐड किया, लास्ट में प्लस वन कर दिया, हमें cyclomatic complexity मिल गई। ये दूसरे तरीके, ओरिजिनल फार्मूला यही है। तो अगर एग्जाम में आए तो ये करना, आप इस तरीके से बस वेरीफाई कर सकते हो अपना आंसर कि आपने सही कैलकुलेट किया है या नहीं किया। तो एग्जाम में क्या आता है, एक कोड दे दिया जाता है, आपको उसको फ्लो चार्ट में या कंट्रोल फ्लो ग्राफ में कन्वर्ट करना पड़ता है और उस कंट्रोल फ्लो ग्राफ को एनालाइज करके आपको इंडिपेंडेंट पाथ्स या फिर cyclomatic complexity निकालनी होती है। अ, बाकी Software Metrics भी एक बार देख लेते हैं। तो Lines of Code, जैसे कि मैंने आपको बताया पहले के टाइम ये यूज़ होता था, एल ओ सी हमें बताता है कि हमारे सॉफ्टवेयर में कितनी Lines of Code यूज़ हो रही है। तो आगे की वीडियो में हम कोकोमो मॉडल कवर करेंगे, तो उसमें हम एल ओ सी के बेसिस पे, बेसिक कोकोमो मॉडल में एल ओ सी के बेसिस पे एफर्ट कैलकुलेट करते हैं और एफर्ट के बेसिस पे हमारी कॉस्ट निकल के आती है, हमारे प्रोजेक्ट की कॉस्ट कितनी होगी। तो एल ओ सी एक मैट्रिक्स है जिसको यूज़ करके हम कॉस्ट या फिर सबसे पहले एफर्ट निकाल सकते हैं। तो एल ओ सी को यूज़ करके हम एफर्ट निकालते हैं। नेक्स्ट है mean time to recover and mean time between failures. तो ये हमें क्या बताता है कि हमारा एक सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट था, सही सही चल रहा था, बिल्कुल बढ़िया चल रहा था, यहाँ पे फेल हुआ, एक फेलियर आया, फर्स्ट पे फेलियर, पहली बार फेल हुआ हमारा सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट। अब उसको हम ठीक कर रहे हैं, फेलियर को हम ठीक कर रहे हैं, तो ठीक करने में कुछ टाइम लगेगा, फाइनली वो इस पॉइंट पे आके रिज्यूम हो गया, मतलब ठीक हो गया, रिकवर हो गया। तो मीन टाइम, तो इसको रिकवर होने में कितना टाइम लगेगा, रिकवर टाइम कितना हुआ, फ्रॉम फेलियर टू रिज्यूम होने में जितना टाइम लगेगा वही रिकवर टाइम है। तो मीन टाइम टू रिकवर क्या होगा कि टोटल कितना डाउन टाइम था, रिकवर टाइम मतलब डाउन टाइम, तो टोटल कितना डाउन टाइम था टोटल। आगे भी हो सकता है दोबारा कभी फेल हो, हो सकता है यहाँ पे कहीं सेकेंड फेलियर हो और फिर उसके बाद इसको दोबारा हमने रिज्यूम किया, तो ये आर टी टू आएगा, ये आर टी वन था। तो टोटल डाउन टाइम यानी R T one plus R T two divided by number of failures कि कितने फेलियर्स हुए। तो इसमें क्या हो जाएगा, R T one plus R T two divided by two, दो फेलियर्स हुए थे, तो एक मीन टाइम टू रिकवर हो जाएगा, कितना टाइम लगा हमें रिकवर होने में। नेक्स्ट है मीन टाइम बिटवीन फेलियर, दो फेलियर्स के बीच में कितना टाइम लगा, तो दो फेलियर के बीच में फेलियर टाइम कितना है, फेलियर वन और फेलियर टू के बीच में एफ टी। ऐसी हो सकता है आगे कहीं थर्ड फेलियर हो, यहाँ पे कहीं थर्ड फेलियर हो, तो ये एफ टी टू आ जाएगा निकल के, ये एफ टी वन था। तो मीन टाइम बिटवीन फेलियर क्या होगा, मीन टाइम बिटवीन फेलियर होगा F T one plus F T two divided by number of failures यानी टू। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, total failure time या total time between failures divided by number of failures, कि दो फेलियर्स के बीच में टोटल कितना टाइम लगा divided by number of failures. Next है reliability. Reliability का मतलब होता है कि हमारा जो सॉफ्टवेयर है कितना रिलायबल है या कितना अवेलेबल रहा, मतलब कितना टाइम यूज़र उसको यूज़ कर पाया। जैसे कि इस पर्टिकुलर टाइम के लिए यूज़र यूज़ कर पा रहा था क्योंकि, या इससे पहले यूज़र यूज़ कर पा रहा था, सिमिलरली इस पीरियड के लिए यूज़र यूज़ कर पा रहा था। तो reliability क्या है कि यूज़ कितना कर पा रहा है। तो इसका डायरेक्टली फॉर्मूला होता है mean time between failure divided by mean time between failure plus mean time to recover MTTR। तो डायरेक्टली इससे हमारी reliability आ जाती है, अवेलेबिलिटी आ जाती है। और अवेलेबिलिटी reliability को हम नाइन्स में कैलकुलेट करते हैं। नाइन्स का मतलब है जैसे कि अगर मैं लिखूँ ट्रिपल नाइन, ट्रिपल नाइन का मतलब है ninety nine point nine percent, मतलब इतना टाइम हमारा सॉफ्टवेयर अवेलेबल रहता है। फोर टाइम्स नाइन का मतलब है ninety nine point nine nine percent available रहता है। फाइव टाइम्स नाइन का मतलब है ninety nine point nine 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 percent time हमारा सॉफ्टवेयर अवेलेबल रहता है। तो जितने नाइन्स होंगे इसका मतलब उतना अच्छा या उतना रिलायबल हमारा सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट है throughput. Throughput क्या बोलता है कि एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ टाइम में हम कितनी रिक्वेस्ट हैंडल कर पा रहे हैं, एक सेकंड में हम कितना throughput या कितना रिक्वेस्ट को हैंडल कर पा रहे हैं। जैसे I R C T C की फॉर एग्जांपल पूरे दिन में हमारी uh, एक करोड़ रिक्वेस्ट आई, तो उसको I R C T C क्या करेगा one crore divided by seconds in one day, twenty four into sixty into sixty, तो उससे हमारा throughput आ जाएगा। Rate Limiting क्या है कि आपने एक पर्टिकुलर Rate Limiting लगाई होती है। वैसे ये Software Metrics नहीं है बट इसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। Rate Limiting में क्या होता है कि कभी कभी आपने देखा होगा कि आ, एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर को हैंग करने के लिए या उसको यूज़र से डिनाइल करवाने के लिए, डिनाइल ऑफ सर्विस के लिए जो हैकर्स होते हैं या लोग होते हैं वो क्या करते हैं अननेसेसरीली, जैसे बॉट्स, बॉट्स क्या होते हैं ऐसे डिज़ाइन होते हैं जिससे कि आपका सॉफ्टवेयर हैंग हो जाए, वो एक्चुअल यूज़र की रिक्वेस्ट को केटर ना कर पाए। तो उसके लिए क्या होता है बहुत लार्ज नंबर ऑफ रिक्वेस्ट को डाल दिया जाता है हमारे सॉफ्टवेयर पे और सॉफ्टवेयर एक तरीके से ब्लॉक हो जाता है फॉर द एक्चुअल यूज़र, क्योंकि उसको बेकार की रिक्वेस्ट के लिए, बेकार की रिक्वेस्ट से फ्लड कर दिया जाता है। तो ऐसे में Rate Limiting अप्लाई होता है कि एक पर्टिकुलर आईपी एड्रेस से फॉर एग्जांपल एक सेकंड में मैं बस दस रिक्वेस्ट लूँगा, तो अगर मेरे लैपटॉप से या मेरे आईपी एड्रेस से दस रिक्वेस्ट से ज़्यादा आ रही है एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड, एक घंटे में या एक मिनट में, तो मैं बाकी रिक्वेस्ट को डिनाई कर दूंगा कि मैं आपके आईपी एड्रेस से नहीं लूँगा, कुछ अनयूजुअल एक्टिविटी है। जैसे कि कभी कभी आपने देखा होगा आपको आता है verify that you are not a robot या सेलेक्ट ऑल बाइसाइकिल्स, तो क्या करता है बस चेक करता है कि आप कहीं ऐसा तो नहीं है आप कोई गलत काम करना चाह रहे हो, मेरे सॉफ्टवेयर को ख़राब करना चाह रहे हो, तो बस वो वेरीफाई करता है कि आप सही हो। प्लस वो उस पीरियड ऑफ टाइम में एक आपको रिफ्रेश टाइम देता है कि अब आपकी एक तरीके से Rate Limiting हो गई थी, अब आप रिफ्रेश कर रहे हो, तो इन द मीन टाइम आप जब चेक करते हो कि I am not a robot, आप वो पिक्चर सेलेक्ट करते हो तो वो रिफ्रेश हो जाता है आपका Rate Limiting और वो फिर वेरीफाई करता है। तो Rate Limiting भी एक मेट्रिक कह सकते हो आप, जिसमें आप देखते हो कि एक पर्टिकुलर यूज़र कितनी रिक्वेस्ट भेज सकता है फॉर ए गिवन टाइम। तो ये Software Metrics थे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होता है इन केस ऑफ सॉफ्टवेयर, जिनको हम एनालाइज करते हैं और मतलब हमारे कॉम्प्लेक्सिटी को बताते हैं, कॉस्ट को अफेक्ट करते हैं, एफर्ट को कॉस्ट करते हैं, अफेक्ट करते हैं। तो ये सब चीज़ें थी। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you.